दस पैसा मतलब जिसमें दस पैसा चलता था, वो उस ज़माने की बात कर,
दस पैसा चलता था। हम चार आने के केतारी का रस पिए हैं इस रोड में, एक रुपया के चाय पिए हैं।
इस रूट में, इस रास्ते में। अच्छा।
थोड़ा सा माने दारू उरू पीने लगा तो हम बोले हे भोला बाबा बेटा दिया तो काहे गांजा दारू में लगा दिया, तो ये बेटा हमारा इसका दुनिया सुधरेगा तो हमारा जीवन तोरे यहाँ।
जी जी। अच्छा, लगा दिया जी। महादेव। देख पा रहे दोस्तों किस प्रकार की जो है माता dandwat Yatra करते हुए जा रही है और आप सभी को दिखाते हैं बहुत ही अलग अलग प्रकार की भक्ति। लेकिन इस बार देख रहे हैं माता जो है आ, देख रहे हैं dandwat Yatra कर रही है तो एक जगह पे दो बार कर रही है। कई बार हमने देखा है एक कांवरिया भक्त को जो है एक जगह पे ग्यारह बार कर रहे थे, लेकिन आज जो है माता मिली है। पहले आप सभी को दिखा दिया, कुछ जानकारी लेते हैं, देखते हैं कुछ क्या जानकारी मिल पाता है। हर हर महादेव माता जी।
हर हर महादेव। हमारा छः दंड है गंगा जी से।
छः दंड।
हाँ, हम तीन बार लेके जाते हैं, एक किलो आधा किलोमीटर दो दो गो करके तीन बार, तो छः दंड है।
अच्छा, तीन बार।
हम बैसाख में गिरे हैं पच्चीस तारीख को।
और छः जो दंड है एक ही साथ छः पूरा करके करते हुए जा रहे हैं।
हाँ, बैसाख में गिरे हैं पच्चीस को, ही पच्चीस आएगा तीन महीना हो जाएगा।
अच्छा अच्छा, इसलिए आपका जो dandwat Yatra देख रहे थे कुछ अलग टाइप का लग रहा था, अद्भुत लग रहा था, इसलिए जो है सोचे कि माता से जानकारी ले। आपका शुभ नाम क्या हुआ माता जी?
जी जी। हमारा सुमिंत्रा नाम है, धनबाद से आते हैं।
धनबाद से। ये ऐसा यात्रा जो है पहले भी किए हैं या?
धनबाद नहीं, हम ही बारह साल से कर रहे हैं, साल में एक दंड और चार सौ मारी चलते हैं, पैदल जाते हैं।
जी जी। सोमवारी जो जाते हैं वो पैदल यात्रा जाते हैं, और दंडवत यात्रा जो है साल में एक बार कभी भी चले जाते हैं।
शुक्रवार को जल भरते हैं, साल में एक बार। हाँ, कभी भी चल जाते हैं, ठंडों में जाते हैं, गर्मियों में जाते
जी। और जब ऐसा यात्रा करते हैं, जब dandwat Yatra करते हैं तो इसी प्रकार करते हैं हर बार?
हैं। हर बार, हर बार दो गो, तीन गो, चार गो, अमरी छः गो।
छः छः यात्रा। जी जी। अच्छा, तो महादेव का कृपा कैसा है अभी माता जी?
महादेव का दंड जब से गिरे बढ़िया आया, माने बहुत बढ़िया आया।
जी जी। तो ऐसा कैसा बुलावा आ गया महादेव का आपको इस प्रकार इस रूप में?
हम महीनवारी थे पक्की रोड से,
जी जी। कब से यात्रा शुरू किए थे? पहली बार कब से किए थे?
हम बहुत दस पैसा ही से,
दस पैसा मतलब जिसमें दस पैसा चलता था, वो उस ज़माने की बात कर,
दस पैसा चलता था। हम चार आने के केतारी का रस पिए हैं इस रोड में, एक रुपया के चाय पिए हैं,
इस रूट में, इस रास्ते में। अच्छा
दो रुपया में मलाई खाए हैं एक रुपया में।
अच्छा
तब से आ रहे हैं, पानी नहीं था, पानी कुइयाँ कहीं कहीं से लोग डोरी रस्सी से भरता था।
अच्छा। लगभग तो ये जो बात आप कह रहे हैं लगभग चालीस पचास साल पहले से बोल।
बहुत माने हम नए से आ रहे हैं।
अच्छा
हमारा सोलह सत्रह पर शादी हुआ और हम छोटा छोटा बच्चा लोग के घर में छोड़ दिए और निकल गए बाबा का नाम।
अच्छा। जी जी। अच्छा, तो ऐसा जो है बाबा का बुलावा जो आपको इस रूप में कैसे है, ऐसा क्या हुआ था आपके साथ?
हम शिव जी से बेटा मांगे थे।
अच्छा।
हाँ, तो बेटा हाँ तो बेटा मांगे बेटा हुआ।
जी, वो मन्नत पूरा हो गया। जी।
और बेटा थोड़ा सा माने दारू उरू पीने लगा।
जी जी।
तो हम बोले हे भोला बाबा बेटा दिया तो काहे गांजा दारू में लगा दिया।
अच्छा, लगा दिया जी।
तो ये बेटा हमारा इसका दुनिया सुधरेगा तो हमारा जीवन तोरे यहाँ। तो मेरा बेटा सुधर गया।
अच्छा, आप ही को समर्पित हो जाएगा।
हाँ तो मेरा बेटा सुधर गया।
जी जी।
आज उसके ही चार गो बेटा है।
जी।
तो हम अपना ज़िंदगी भोले बाबा को दे दिए। वही बेटा खर्चा देता है तो आते हैं।
अच्छा। अच्छा, मतलब यात्रा जो आपका हर, हर साल रहता है और लगातार चलते रहते हैं।
हाँ चलते रहे। हम यही तो नहीं गच्छे कि पाँच साल चलेंगे कि दो साल।
अच्छा, मतलब समर्पित
हमको ऐसा हो गया कि बाबा हमारे लड़का को सुधार दीजिए हम अपने के पास।
समर्पित कर दिए, मतलब मतलब कोई लिमिट नहीं था कि हमको इतना करना है।
बस हम चलते हैं। ना गच्छे नहीं कि पाँच साल चलेंगे कि दो साल।
ये भी महादेव की ही कृपा है, बस बाबा का ही बुलावा है एक तरह से, जो कि आप जो है इस प्रकार आपका यात्रा कुछ हमको अलग लगा, इसलिए सोचे कि माता से जानकारी ले ले।
तो अच्छा लगता है चलते रहते हैं। हर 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 महादेव हर हर।
ठीक है माता जी, हर हर महादेव। इस प्रकार जो है जानकारी भी मिली और माता जी जो है लगातार चलते जा रहे हैं और अभी पहुंच चुके हैं टंकेश्वर में। देख रहे हैं लगातार जो है चलते ही जा रहे हैं। वैसे कांवरिया पथ की तैयारी भी हो चुकी है, पूरा जो है कंप्लीट हो गया है, यात्रा इसी प्रकार चलते जा रहा है। और इधर देख रहे हैं, यहाँ पर देखिए टंकेश्वर का ये शिव मंदिर, पार्वती मंदिर, यहाँ पर राधा कृष्ण, थोड़ा सा आप सभी को दिखा देंगे आगे चल के, थोड़ा सा दिखाते हैं इधर से किस प्रकार जो है देख रहे हैं लगातार जो है चलते ही जा रहे हैं और कुछ अलग लेवल की भक्ति देखने को मिलता है ना, तो आप सभी तक पहुंचाने का प्रयास अवश्य करते हैं। देख रहे हैं किस प्रकार जो है लगातार जो है दो बार तीन बार जो है आप सभी को देखने को मिलता है। और यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा आप सभी को इधर का भी दर्शन कराते हैं महादेव जी का। यहाँ पर देखिए ये टंकेश्वर का, टंकेश्वर नाथ का महादेव का जो है शिवलिंग यहाँ पर मंदिर है। देखिए उधर जो है अंदर में मैया पार्वती की जय हो। वीडियो को करिए शेयर, कमेंट में लिखिए हर हर महादेव। और इस पार है यहाँ पर राधा कृष्णा, थोड़ा इसका भी आप सभी को दर्शन कराते हैं। देख रहे हैं यहाँ पर जो है ये देखिए, एक बार हमने पहले भी दर्शन कराया था, यहाँ पर देखिए राधा कृष्ण जी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में दोस्तों नए अपडेट के साथ। हर हर महादेव। आप सभी भक्तों को कांवरिया पथ टंकेश्वर से।